आज का वीडियो वैसे लोगों के लिए है जिनको मरदाना कम जोरी है, संभोग के दोरान जल्दी वीरू निकल जाता है या वीरू यानि मनी बिलकुल पानी की तरह पतला हो गया है, स्पर्म काउन कम हो गया है यानि स्पर्म की संख्या कम हो गयी है, नाट फॉल की प्राब्लम है, या सोप्न दोस जैसी समस्या है या जादा हस मैथून या जादा संभो करने से लिंक खराब हो गया है, मर्दाना कमजोरी है जौनिक्छा की कमी है और आप ऐसे मर्ज को दूर करने के लिए लाखोव ईलाज और पैसा खर्च कर चुके हैं तो अब आप घबराएं नहीं आज मैं ऐसे मर्ज को दूर करने के लिए एक यूनानी हरबल दवा बताने जा रहा हूँ जिसके इस्तमाल करते ही सारा मर्ज दूर हो जाएगा वो भी बिना किसी साड इफेक्ट के तो आप इस वीडियो को आखरी तक देखे ताकि जानकारी पूरी मिल सके और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू कर दें तो दोस्तों जैसा कि आप स्कीन पे देख पा रहे हैं यह यूनानी कमपनी बखसी का बना हुआ एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है मुगलिज खास जो 100% नेचुरल है इसे जरी बुटी दोरा तयार किया गया है जैसे निसास्ता, समगरबी, सालब मिस्री, मुचरस, मिस्बासा, इलाइची कलन, कोच, दारचीनी और तमल खाना तो आए जानते हैं मुगलिज खास के फाइदे इसके इस्तमाल करने का सही तरीका और इसकी कीमत वगएरा की पूरी डिटे मुगलिज खास के इस्तमाल से जिनका वीरू बिलकुर पानी की तरह पतला हो गया है वैसे लोगों को ये दवा वीरू को गाढ़ा करता है वैसे लोगों क्या और स्पर्म क्वांटिटी को तेजी से बढ़ाता है जिनका संभोग टैमिंग कम है वैसे लोगों का संभोग टैमिंग और यौनिक च्छा को बढ़ा कर नया जोस पैदा करता है जिनको सौपन दोस या नैटफॉल जैसी समस्या है तो इस दवा के इस्तमाल से सभी रोग दूर हो जाएंगे ज्यादा संभोग करने से या ज्यादा हस में सुन करने की वज़ा से आई कमजोरी को भी ये दवा दूर करता है और योन इक्छा को बढ़ा कर मरदानक कमजोरी को भी दूर करता है खुल मिलाका देखा जाए तो ये दवा साधी सुधा और नौजवानों के लिए एक बहतरिन दवा है जो बिना किसी सैड इफेट के काम करता है तो आए जानते इस दवा के इस्तमाल करने का सही तरीका तो इस दवा का इस्तमाल दो चमज, दूद या पानी के साथ दिन में दो बार इस्तमाल करें सुभा और साम इस दवा की किमत 1.500 ग्राम का 170 रुपया है इस दवा को आप किसी भी युनानी दवा दुकान से असानी से खरी सकते हैं तो उमिद करते हैं दोस्तों आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में सेयर करें कोई सवाल या सुझाओ हो तो कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं